बहुत समय पहले एक छोटे से गाम्व में एक दूधवाला रहता था, जिसका नाम रामू था। रामू अपनी इमानदारी और मेहनत के लिए गाम्व में जाना जाता था। हर सुबह वह जल्दी उठकर अपने गाय भेंसों का दूध निकालता और उसे साफ सुथरी बाल्टियों में भरकर गाम्व के लोगों तक पहुंचा था। वह कभी उसमें पानी या कोई और मिलावट नहीं करता था। इसलिए उसके ग्राहक उस पर आख मूंद कर भरोसा करते थे। हलाकि रामु की आर्थिक स्थिती बहुत अच्छी नहीं थी। गामु के बाकी दूध वालों के मुकाबले उसका मुनाफ़ा कम था क्योंकि वह दूध में पानी नहीं मिलाता था। कई बार उसके दोस और साथी उसे यह सुझाव देते थे कि वह भी थोड़ा पानी मिला कर दूध बेचे ताकि उसका फायदा बढ़ सके। लेकिन रामु हमेशा मना कर देता और कहता मैंने कभी अपने इमानदार रास्ते को नहीं छोड़ा और नहीं मैं ऐसा कभी कर सकता हूँ। एक दिन रामु को भारी नुकसान उठाना पड़ा क्योंकि उसकी एक गाय बीमार हो गई थी और दूध नहीं दे रही थी। इसके कारण उसकी आमदनी घड़ गई। उस दिन रामु के मन में भी एक विचार आया कि क्यों न वह थोड़े दिनों के लिए दूध में पानी मिला दे ताकि वह अपने खर्चों को पूरा कर सके। उसे लगने लगा कि बाकी लोग भी तो ऐसा कर रहे हैं और उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ। तो अगर वह एक बार ऐसा करता है तो इसमें क्या गलत है। अंततह उसने दूध में पानी मिलाने का विचार त्याग दिया और शुद्ध दूध ही बेचा। रामु की इस इमानदारी का फल उसे जल्दी ही मिला। गाम में एक बड़े व्यापारी का आगमन हुआ जो गाम से शुद्ध और ताजा दूध खरीद कर शहर में बेचना चाता था। उसने गाम के सभी दूध वालों से मुलाकात की। लेकिन जब वह रामु से मिला और उसके दूध की गुर्वत्ता देखी तो उसने रामु के साथ एक बड़ा सौधा किया। की लोगों की मदद की।